ये है Honor का नया स्मार्टफोन Honor X9B जिसे इंडिया में लॉंच कर दिया गया है ये फोन कई सारी खुबियों के साथ में आता है मतलब इसमें आपको एक बड़ी बैटरी देखने को मिलती है इसके अलावा इसमें मिल जाता है कर्व डिस्प्ले साथी और भी बहुत सारे फीचर दिये गये हैं तो क्या ये फोन आपके लिए बहतर अप्शन हो सकता है ये हम जानेंगे आगे वीडियो में तो देखते रहे हैं वीडियो मैं हूँ स्वार वर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं NBT टेक एट तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फोन की डिजाइन की तो जैसा आप देख सकते हैं इसके रियर में एक कैमरा सेटप दिया गया है जो आता है वाच स्टाइल में मतलब वाच के डैल जैसा इसमें एक कैमरा सेटप दिया गया है इसमें ऊपर की तरह आपको ट्रिपल रियर कै अगर डेजाइन वाइज भी बात करें तो इसका जो बैक है वो आता है मैट फिनिस के साथ में जिससे जब आप फोन होई करेंगे तो काफी अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा इसके अलावा ये फोन आता है 185 ग्राम के साथ मतलब ये काफी लाइट वेट है ये किसी भी स्मार फोन में जिसमें एक बड़ी बैटरी दी जाती है अगर इसके बैटरी साइज की बात करें तो इसमें 800 इमेज की बड़ी बैटरी दी गई है मतलब करीब 6000 इमेज साइज की बैटरी मिल जाती है इसके बावजूद ये फोन है 185 ग्राम के साथ में साथ ही अगर इसके थिकने की बात करें तो यह phone है 7.9 mm thickness के साथ में आप खुदी देख सकते हैं कतना light weight और कितना compact size का smartphone है लेकिन इसमें बड़ी battery दी गई है साथ एक बड़ी display दी गई है जो इसे एक premium category के smartphone में सामिल कर देती अगर phone के connectivity features की बात करें तो इसमें नीचे की तरफ आपको type C charging port मिल जाएगा इसी के बगल में आपको SIM tray का option मिल जाएगा साथ ही आपको मिल जाएगा speaker grill अगर right side की बात करें तो इसमें मिल जाएगा आपको power button और power button के उपर side ही आपको मिल जाएगा volume button इसके अलावा left side बिल्कुल neat and clean है तो ये कुछ smartphone के design है अगर display की बात करें तो आप खुदी देख स देखते हैं ये phone का display है जो आता है कर्ब display के साथ में इतना ही नहीं ये industry का पहला phone है जिसमें मिल जाता है SGS drop certification जो साबित करता है कि ये display काफी मजबूत है मतलब अगर phone नीचे गिर जाता है उसके बावजूद जल्दी phone तूटेगा नहीं आम तो पर देखा जाता है जो कर् इस वज़े से इसमें extra 3-layer protection दिया गया है जो इस स्मार्टफोन के display को बहद मजबूत बना देता है ये phone आता है 6.7 इंच की बड़ी display के साथ में ये एक AMOLED display है जो आती 120 hertz refresh rate support के साथ में इसके अलावा इसमें मिल जाती है आपको 1200 nits की peak brightness जो इसे indoor और outdoor दोन अस्तमाल के ल megapixel के साथ में आता है जिससे काफी detailed photo click की जा सकती है इसके अलावा 5 megapixel का एक ultrawide camera दिया गया है इसके साथ में आपको मिल जाता है 2 megapixel का एक micro sensor जिससे किसी भी close object की काफी detailed photo click कर सकते है अगर camera quality की बात करें तो rear से काफी अच्छी photo click होती है night photography के मामने में phone ठीक ठाक है इस phone मे आपको मिल जाता है maximum 8X का zoom मतलब किसी भी दूर के object की detail photo click कर पाएंगे अगर selfie की बात करें तो front पे आपको मिल जाता है 16 megapixel का एक camera जिससे काफी हद तक अच्छी photo click कर सकते है selfie अगर phone के video quality के बात करें तो इस phone के rear से आप 4K video shoot कर पाएंगे वो भी 30fps support के साथ में वही 1080px video record क करने के लिए आपको 60fps का support मिलेगा तो यह काफी अच्छा है खासतोर पर जो content creation करते हैं उन्हों के लिए अगर phone के processor की बात की जाए तो इसमें मिल जाता है octa core snapdragon 6 gen 1 processor जो आता है android 13 based high OS 7.2 support के साथ में इसमें 8GB actual RAM है साथ ही 8GB virtual RAM support दिया गया इस तरीके से कुल 16GB RAM support मिल जाता है साथ ही इसमें मिलता है आपको 256GB का storage जैसा आपको मालूम है यह phone आता है 8500MH battery के साथ में company का दावा है कि इस phone को आप single charge में करीब 3 दूनों तक इस्तमाल करता हैंगे लेकिन अगर मैं आपने use case की बात करूं तो यह phone single charge में करीब 12 गंटे से एक गिन का या 24 गंटे कह लिजे उसका time निकाल देता है तो यह मेरे इस्तमाल के लिए एक बहतर battery size वाला smartphone बन जाता है साथ हिसमें मिल जाते है आपको 33W का fast charging support जो मेरे हिसाब से थोड़ा और बहतर होता है मतलब अगर 67W का fast charger मिलता तो और भी बहतर हो सकता था अगर phone के first chain experience की बात कर है लेकिन final verdict पर हम बात करेंगे अपने review वीडियो में तो फिलाल के लिए इत्मा ही मैं हूँ स्वारवर्मा और आप देख रहेते nbt take it तो आपको आज का हमारा वीडियो कैसा लगा comment section में comment करके जरूर बताइए साथ ही वीडियो को like कर लिजे और channel को subscribe भी कर लिजे जिससे ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी देखने को मिलते रहें